आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर द्वारा संचालित ई शिक्षण में आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। कक्षा तृतीया, विषय नैतिक शिक्षा, बापू का बचपन भाग दो। इससे पहले हमने बापू के बचपन के बारे में एक बोध कथा को पढ़ा था। बापू के बचपन का नाम क्या था? तो हम सबको ध्यान में है, उस दिन पढ़ा था हमने। और महात्मा गांधी के बारे में हमने उस दिन कौन सी बोध कथा पढ़ी थी, ये भी आपको ध्यान में करना है। यानी उस दिन हमने पढ़ा था विद्यालय के अंदर एक निरीक्षक महोदय आते हैं और कुछ बच्चों को स्पेलिंग लिखाते हैं, शब्द लिखाते हैं और शब्दों में पाँच शब्द लिखने में वह असमर्थ होते हैं और एक अंग्रेजी की मीनिंग होती है वह अशुद्ध लिखते हैं। अध्यापक जी के कहने पर भी उन्होंने उसको सही नहीं किया। फिर भला बुरा भी कहा, परंतु उनके जीवन में ये था कि जो मुझे नहीं आती है वह मैं दूसरों को देख करके नहीं लिखूँगा। ऐसी हमने उस दिन एक बोध कथा बापू के जीवन की पढ़ी थी। आज उससे आगे हम उनके प्रेरक प्रसंग को पढ़ेंगे। उनके जीवन की और भी महत्वपूर्ण घटनाएँ हैं। एक बार अपने रिश्तेदार के साथ उन्हें बीड़ी पीने की आदत पड़ गई। वे इधर उधर से बीड़ी के टुकड़ों को इकट्ठा कर लाते और चोरी छिपे पीते। टुकड़े हर समय नहीं मिल पाते थे, अतः वह अपने नौकर की जेब से पैसे दो पैसे निकालकर बीड़ी खरीद लाते थे। आगे का प्रेरक प्रसंग है उनके जीवन की ऐसी अनेकों प्रकार की घटनाएँ हैं, एक से प्रेरक प्रसंग है। यानी उनको एक आदत लग गई व्यसन करने की। अपने रिश्तेदार के यहाँ जाते थे तो उन्होंने बीड़ी पीना सीख लिया। जब बीड़ी पीना सीख लिया तो उनको कभी कभार वह बीड़ी मिलती नहीं थी, तो जो पीने के बाद जो बचा हुआ अवशेष रहता था वह भी चुन चुन करके पी लेते थे। परंतु कभी कभार वह बीड़ी के टुकड़े नहीं मिलते थे तो मजबूरन बस वह इस प्रकार की आदत से आदी हो गए थे और अपने नौकर की जेब से चोरी करके और पैसे दो पैसे लेकर के और बीड़ी खरीद लाते थे। इतनी गंदी आदत एक बार पड़ गई थी।
वे बहुत दिनों तक ऐसा करते रहे। जब उन्हें ध्यान आया कि मैं कितना बड़ा पाप कर रहा हूँ तो उन्होंने आत्महत्या करने की सोची। रह रहकर उन्हें यह विचार आने लगे। बहुत विचार करने पर उन्हें लगा कि आत्महत्या करना तो और भी बड़ा पाप है। गांधी ने बीड़ी पीने की बुरी आदत छोड़ दी। यानी ऐसा वह काफ़ी दिनों तक, लंबे समय तक करते रहे। और एक बार जब उनके ध्यान में आया, मन के अंदर विचार आया कि मैं यह कितना बड़ा पाप कर रहा हूँ, यानी जो बीड़ी पी रहा हूँ, बीड़ी पीने के बहाने मैं किसी व्यक्ति की जेब से पैसे निकाल रहा हूँ, चोरी कर रहा हूँ, और अपने मन के अंदर ये बात उनके आई, तब उनको बहुत बड़ा एक बार दुख हुआ और उन्होंने ऐसा मालूम मन के अंदर विचार करते हुए सोचा कि ये तो बहुत बड़ा पाप है और इसका मैं बहुत बड़ा अपराधी हूँ, इसलिए उन्होंने आत्महत्या करने की भी सोच ली। रह रहकर मन के अंदर ये विचार आने लगे, परंतु जब ये विचार आया कि आत्महत्या करना भी बहुत बड़ा पाप है, महापाप है, तो ये विचार उनके मन से दूर हुआ। बहुत विचार करने पर उन्हें लगा कि आत्महत्या करना बहुत बड़ा पाप है, घोर अपराध है, तो उसी दिन से उन्होंने बीड़ी पीना छोड़ दिया और अपनी आदत छोड़ दी और कभी भी उन्होंने अपने जीवन में व्यसन नहीं आगे किया, न कोई चोरी की। ऐसे प्रेरक प्रसंग हमारे जीवन में ये हमें शिक्षा देने के लिए है। यानी उन्होंने किया था, परंतु मन के अंदर दृढ़ संकल्प करते हुए, विचार करते हुए कि कहा कि आगे कभी भी मैं चोरी नहीं करूंगा, नहीं कभी व्यसन करूंगा। अभ्यास प्रश्न है, जब गांधी जी को बीड़ी के टुकड़े भी नहीं मिलते थे तो उन्होंने क्या किया? जब उनको बीड़ी के टुकड़े भी नहीं मिलते थे तो गांधी जी ने अपने नौकर की जेब से पैसे चुराने शुरू किए थे। बीड़ी पीने की बुरी आदत से दुखी होकर गांधी जी ने क्या सोचा? गांधी जी ने सोचा कि मैं कितना बड़ा पाप कर रहा हूँ, अतः उन्होंने आत्महत्या करने की भी सोच ली थी, फिर भी आत्महत्या नहीं की और अपनी बुरी आदत को उन्होंने छोड़ दिया। गांधी जी की इस बोध कथा से हमें क्या शिक्षा मिलती है? गांधी जी की इस बोध कथा से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें कभी व्यसन नहीं करना चाहिए, क्योंकि व्यसन करने से वह व्यक्ति आदी हो जाता है और वह अनैतिक कार्य भी करता है। इसलिए हमें किसी प्रकार का कोई व्यसन नहीं करना चाहिए। धन्यवाद।